आज हम अपनी राजनीति विज्ञान की दूसरी पुस्तक जिसका नाम है समकालीन विश्व राजनीति का अध्ययन करने वाले हैं और इस पुस्तक का अध्ययन हम करेंगे अपना पहला अध्याय शीत युद्ध के दौर से। विश्व राजनीति में हमने अपनी पिछली पुस्तक में जाना भारत में किस तरह की राजनीति थी, जब हमारा देश आज़ाद हुआ किस तरह की चुनौतियों का सामना भारत को करना पड़ा था, उस समय तात्कालिक विश्व में किस तरह का माहौल था, किस तरह की वैश्विक राजनीति चल रही थी, किन देशों में किस तरह की प्रतिद्वंदिता थी, युद्ध का माहौल था, सहयोग था या शांति थी। तो इन सारी बातों का, इन सारी परिस्थितियों का हम अध्ययन करेंगे और इस अध्ययन के लिए शुरुआती बिंदु शीत युद्ध एक बहुत ही शानदार बिंदु है। शीत युद्ध का जो ये घटनाक्रम है बच्चों, ये थोड़ा बहुत प्रकाश डाल देता है हमारे दूसरा जो महायुद्ध हुआ था विश्व में, उस महायुद्ध की परिणामों पर भी, उस महायुद्ध के दौरान हुए विध्वंस पर भी, और साथ ही ये शीत युद्ध का दौर गढ़ देता है आगामी विश्व की राजनीति के मुख्य पहलुओं को। बहुत सारे ऐसे पहलू हैं, बहुत सारी ऐसी बातें हैं, बहुत सारे ऐसे वैश्विक कानून हम कह सकते हैं जिन पर इस शीत युद्ध ने सीधा-सीधा प्रभाव डाला था। तो चलिए जानते हैं कि क्या है ये शीत युद्ध, क्या थे इसके परिणाम, क्या थे इसके कारण, क्या था इसका माहौल और क्या पड़ा इसका प्रभाव वैश्विक राजनीति पर। शीत युद्ध के बारे में हम जानें इससे पहले हम थोड़ी सी नज़र डाल लेते हैं क्यूबा के मिसाइल संकट पर। क्या था ये क्यूबा का मिसाइल संकट? यहाँ एक मैप आपको दिखाई दे रहा होगा। इस मैप में यहाँ सोवियत संघ है और यहाँ संयुक्त राज्य अमेरिका है। संयुक्त राज्य अमेरिका के पास में यहाँ एक छोटा सा द्वीप है क्यूबा। ये क्यूबा था, यहाँ साम्यवादी शासन था, अर्थात सोवियत संघ। हमने पहले भी बात की थी जब हमने गुटनिरपेक्षता वाला अध्याय का अध्ययन किया था कि जो सोवियत संघ है वो साम्यवादी विचारधारा का समर्थन करने वाला संघ था, एक गुट था, और जो संयुक्त राज्य अमेरिका था वो पूंजीवादी विचारधारा का समर्थन करने वाला एक गुट था। और ये जो क्यूबा है अमेरिकी तट पर बसा हुआ एक द्वीप, और यहाँ साम्यवादी शासन प्रणाली थी, यहाँ के राष्ट्रपति फिदेल कास्त्रो थे। अब सोवियत संघ के नेताओं को ये चिंता सताई कि क्योंकि क्यूबा अमेरिका के काफ़ी करीब है तो अमेरिका इस पर आक्रमण कर देगा, इस पर हमला कर देगा और वहाँ के साम्यवादी शासन को उखाड़ फेंक पूंजीवादी व्यवस्था वहाँ पर स्थापित कर दी जाएगी। और इस डर की परिणति किस रूप में होती है, देखिए कि अप्रैल 1961 में सोवियत संघ के नेताओं को चिंता सताई कि अमेरिका साम्यवादी क्यूबा पर आक्रमण कर देगा और अमेरिका से के तट से लगा हुआ ये छोटा सा द्वीप था क्यूबा और इसका जुड़ाव था वो था सोवियत संघ से। तो सोवियत संघ के नेता निकिता क्रुश्चेव ने क्यूबा को रूस के सैनिक अड्डे के रूप में बदलने का निश्चय किया। क्यूबा जो कि बहुत करीब स्थित था अमेरिका के, रूस ने इसको सैनिक अड्डे में बदला।
अर्थात यहाँ पर अपनी मिसाइलें तैनात कर दी और ऐसा पहली बार हुआ था कि अमेरिका का बहुत सारा भूभाग जो ये रूस की मिसाइलें थी इनके दायरे में आ गया था, इनके सीमा क्षेत्र में आ गया था। अर्थात वहाँ मिसाइलें तैनात करके रूस अमेरिका के बहुत बड़े इलाके को बर्बाद कर सकता था, विध्वंस कर सकता था। देखते हैं कि उन्नीस सौ बासठ में रूस ने क्यूबा में मिसाइलें तैनात कर दी। सोवियत संघ पहले की तुलना में अमेरिका के मुख्य भू, भूभाग के दोगुने ठिकाने पर हमला कर सकता था। अब ये देखिए कि इस बात का पता अमेरिका को चलता है और एक हफ्ता इस बात को हो चुका होता है, अर्थात एक हफ्ते बाद में अमेरिका को इस बात का पता चलता है कि सोवियत संघ ने, रूस ने क्यूबा में सैनिक अड्डा बना लिया है, मिसाइलें तैनात कर दी हैं और उस उन मिसाइलों के निशाने पर अमेरिका का बहुत बड़ा भूभाग आ रहा है। तो अमेरिका के उस वक्त राष्ट्रपति थे जॉन कैनेडी, उन्होंने अपने जंगी बेड़ों को आदेश दिया कि वो जाकर के इन जो मिसाइलें हैं, इनकी तैनाती है, इनको रोकें और जो भी सिचुएशन है, परिस्थिति है, इसको संभालें। देखते हैं, अमेरिका के राष्ट्रपति जॉन कैनेडी ने आदेश दिया कि अमेरिकी जंगी बेड़ों को आगे करके क्यूबा की तरफ जाने वाले सोवियत जहाज़ों को रोका जाए और ऐसी स्थिति में लगा कि अब युद्ध होकर रहेगा। एक तरह से इतना तनाव उस वक्त पैदा हो चुका था इन दोनों महाशक्तियों के मध्य और ये लग रहा था कि अब तृतीय महायुद्ध होने ही वाला है, लेकिन युद्ध किसी तरह से टला। लेकिन वो जो युद्ध की आशंका थी, उस वक्त जो विश्व में व्याप्त तनाव था, वही तनाव, वही आशंका, वही डर, वही भय और इन दोनों शक्तियों के मध्य, दोनों महाशक्तियों के मध्य ये इस तरह का आमना सामना होने की बस तैयारी भर ही कहलाया क्यूबा का मिसाइल संकट। अब देखते हैं हम, इस संघर्ष की आशंका ने दुनिया को बेचैन कर दिया। आखिर क्यों किया दुनिया को बेचैन इस युद्ध की आशंका ने? क्योंकि इन दोनों ही महाशक्तियों के पास असीम परमाणु अस्त्र शस्त्र थे और इन परमाणु अस्त्रों का इस्तेमाल अगर हो जाता युद्ध में, क्योंकि सीधी सी बात है अगर युद्ध होता तो परमाणु शस्त्रों का भी इस्तेमाल होता और इन परमाणु शस्त्रों के इस्तेमाल से पूरी दुनिया का विध्वंस हो सकता था, इत पूरी मानवता का विध्वंस हो सकता था, इतना बड़ा विध्वंस कि जिसका हम कहें कि मूल्य पूरी मानवता को चुकाना पड़ता, चाहे वो देश युद्ध में शामिल हो चाहे ना हो। इसी वजह से पूरा विश्व बेचैन हो उठा था कि अगर इन दोनों महाशक्तियों के बीच में युद्ध छिड़ गया तो इसका बहुत बड़ा नुकसान पूरी मानवता को, संपूर्ण विश्व को उठाना पड़ेगा।
अंततः दोनों पक्षों ने युद्ध टालने का फैसला किया और दुनिया ने चैन की सांस ली। सोवियत संघ के जहाजों ने या तो अपनी गति धीमी कर ली या फिर वापसी का रुख कर लिया। क्यूबा मिसाइल संकट था, ये शीत युद्ध का चरम बिंदु था। अब हम देख लेते हैं कि ये शीत युद्ध क्या था। दो महाशक्तियां, जैसे कि हम पहले भी बात कर चुके हैं, अमेरिका और दूसरी थी सोवियत संघ। दोनों के अपने अपने खेमे थे, अपने अपने गुट थे। तो इन दोनों महाशक्तियों के बीच में तनाव, संघर्ष, प्रतिद्वंदिता की एक श्रृंखला कहलाई शीत युद्ध। एक ऐसा दौर था ये जिसमें ये दोनों महाशक्तियां आपस में एक प्रतिद्वंदिता में, एक होड़ में जुटी हुई थी। अधिक से अधिक अपने सदस्य जुटाना, अर्थात अमेरिका चाहता था कि अधिक से अधिक देशों में पूंजीवादी व्यवस्था को लागू कर दिया जाए। वहीं सोवियत संघ की इच्छा थी कि अधिक से अधिक देशों में साम्यवादी जो विचारधारा है उसको लागू कर दिया जाए और साथ ही ये दोनों महाशक्तियां एक दूसरे से अधिक ताकतवर बनने के लिए लगातार नए नए हथियार बना रही थी, हथियारों के जखीरे इकट्ठे कर रही थी। दोनों में एक ज़बरदस्त होड़ थी हथियार इकट्ठे करने की, हथियार नए नए हथियार बनाने की, नई नई प्रौद्योगिकी का इस्तेमाल इस युद्ध क्षेत्र में, सैन्य क्षेत्र में करने की और साथ में ही अपनी अपनी विचारधारा का विस्तार करने की। तो ये प्रतिद्वंदिता, ये तनाव, ये संघर्ष, ये होड़, यही कहलाया था शीत युद्ध। विचारधारा के स्तर पर भी यह एक वास्तविक संघर्ष था, अर्थात यहाँ आमना सामना नहीं हुआ था, लेकिन एक होड़ थी, व्यापक होड़ व्याप्त थी और इसलिए इस होड़ को शीत युद्ध कहा जाता है। विचारधारा की लड़ाई की हम बात करें तो पूरे विश्व में राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक जीवन को सूत्रबद्ध करने का सबसे बेहतर सिद्धांत कौन सा है, ये लड़ाई इन दोनों महाशक्तियों में छिड़ी हुई थी कि संपूर्ण विश्व में इन्हें ये सिद्ध करना था कि कौन सा ऐसा सिद्धांत है जो कि राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक जीवन को बेहतर तरीके से सूत्रबद्ध कर सकता है। जहां अमरीकी खेमा था वो अपनी पूंजीवादी व्यवस्था को बेहतरीन सिद्ध करने में जुटा हुआ था, वहीं जो सोवियत खेमा था वो अपनी साम्यवादी व्यवस्था को, साम्यवादी सिद्धांत को बेहतरीन सिद्ध करने में जुटा हुआ था। तो ये थी विचारधारागत लड़ाई। देखिए हम पश्चिमी गठबंधन जो कि अमेरिका के नेतृत्व में था, पूर्वी गठबंधन जो कि सोवियत संघ के नेतृत्व में था, इन्होंने पश्चिमी गठबंधन ने उदारवादी लोकतंत्र और पूंजीवाद का समर्थन किया, वहीं पूर्वी गठबंधन इसने साम्यवाद और समाजवाद का समर्थन किया। जो अमेरिकी गठबंधन था उसे पश्चिमी गठबंधन भी कहा जाता है, सोवियत संघ का जो गठबंधन था उसे पूर्वी गठबंधन भी कहा जाता है। जैसे कि हमने बात की थी, ये उदारवादी लोकतंत्र और पूंजीवाद का समर्थक था और जहां ये पूर्वी गठबंधन था ये साम्यवाद और समाजवाद का समर्थक था। और होड़ थी कि कौन सी व्यवस्था, कौन सा सिद्धांत ज़्यादा बेहतर है इसको सिद्ध करना, कि बेहतरीन सिद्ध करना, दोनों ही अपनी अपनी विचारधारा को बेहतरीन सिद्ध करने के लिए पुरजोर लगे हुए थे। शीत युद्ध देखते हैं हम कि मित्र राष्ट्र और धुरी राष्ट्र। मित्र राष्ट्रों की अगुवाई में अमेरिका, सोवियत संघ, ब्रिटेन और फ्रांस थे। मतलब कि दूसरा विश्व युद्ध जो हुआ था वो हमने देखा कि मित्र राष्ट्र और धुरी राष्ट्रों के मध्य हुआ था। जो मित्र राष्ट्रों की अगुवाई है वो अमेरिका, सोवियत संघ, ब्रिटेन और फ्रांस कर रहे थे। वहीं धुरी राष्ट्रों की अगुवाई जर्मनी, इटली और जापान कर रहे थे। उन्नीस सौ उनतालीस के 1945 तक द्वितीय विश्व युद्ध का काल रहा था और इसका विस्तार दक्षिणी पूर्वी एशिया, चीन, वर्मा तक हो चुका था और व्यापक जनहानि और धन हानि इस द्वितीय विश्व युद्ध में हमें झेलनी पड़ी थी। यहाँ कुछ तस्वीरें आप देख पा रहे होंगे। ये तस्वीरें आप अच्छे से एक बार देखिए, ये तस्वीरें क्या कह रही हैं। कहीं ये धुआं उठता हुआ दिखाई दे रहा है, ये खंडहर मकान दिखाई दे रहे हैं। ये सब का एक कारण यहाँ हम जानने की कोशिश करें तो ये कारण ये था कि इस युद्ध का अंत अमेरिका द्वारा जापान के दो शहरों पर परमाणु बम गिराने से हुआ था। उस परमाणु बम की एक क्षति, उस परमाणु बम का हम कहें कि एक परिणाम, विनाशक परिणाम इन तस्वीरों में शायद आपको नजर आ रहा होगा और उस घटना से द्वितीय विश्व युद्ध का अंत हुआ था। तो देखते हैं 1945 में अमेरिका द्वारा जापान के दो शहरों पर अणु बम गिराए गए थे और जापान को घुटने टेकने पड़े थे। लेकिन हमने देखा कि उसके कितने विध्वंसक परिणाम थे, कितने विनाशक परिणाम थे। ये तस्वीरें तो कुछ भी नहीं हैं, आप गूगल कीजिए, आपको बहुत सारी तस्वीरें मिलेंगी, बहुत सारी बातें आपको वहाँ देखने को मिलेंगी। उनको पढ़िए और जानिए कि एक विश्व युद्ध, सिर्फ एक कहें कि अपन एक विश्व युद्ध है, उसने कितनी बड़ी हानि पूरी मानवता को पहुंचाई और साथ में एक देश द्वारा अणुबम के इस्तेमाल ने कितना बड़ा नुकसान पूरी मानवता का किया। और फिर एक बार हम थोड़े से हम कहें कि भयांकित हो जाएं, थोड़ा सा भय हमारे दिल में हमें आ जाएगा डराने के लिए, जब हम ये पता करते हैं, ये मालूम करते हैं कि जो अणुबम अमेरिका ने नागासाकी हिरोशिमा पर गिराए थे उससे भी कई गुना ज़्यादा क्षमता वाले, उनसे भी कई गुना ज़्यादा ताकतवर अणुबम आज देशों ने बना रखे हैं। आज बहुत सारे देशों के पास ऐसे अणुबम हैं। अगर गलती से भी कोई दुर्घटनावश भी अगर कोई अणुबम चल जाता है या फिर कोई सैनिक की किसी लापरवाही की वजह से, तो सोचिए कितना बड़ा नुकसान हमारी मानवता को उठाना पड़ सकता है।
इसलिए वक्त हो चुका है इस मामले में थोड़ी समझदारी बरतने का। आपसी होड़, एक दूसरे से आगे निकल जाना, एक दूसरे के क्षेत्रों पर अपना कब्जा जमाना, ये चीज़ें बहुत पीछे रह जाएंगी, क्योंकि कहीं ना कहीं अपनी इस संकीर्ण होड़ के चक्कर में हम पूरी मानवता का खात्मा कर सकते हैं। चलिए वापस चलते हैं द्वितीय विश्व युद्ध पर। तो द्वितीय विश्व युद्ध में जैसे कि हमने जाना 1945 में अमेरिका ने अणुबम गिराए जापान पर और इससे द्वितीय विश्व युद्ध था वो ख़त्म हुआ था, बंद हुआ था। इस पर अमेरिका का जो तर्क था अणुबम गिराने का वो ये था कि उसने युद्ध को जल्दी से जल्दी समाप्त करना था, इसलिए उसने अणुबम का प्रयोग किया। साथ ही अमेरिका ने यह भी कहा कि साथी राष्ट्रों की आगे की जनहानि को रोकना उसका उद्देश्य था कि और आगे जनहानि ना हो साथी राष्ट्रों की, इसको रोकना जरूरी था, इसलिए उसने अणुबम का इस्तेमाल किया था। जबकि आलोचक ये कहते हैं कि अमेरिका जानता था कि जापान आत्मसमर्पण करने वाला है, ऐसे में अणुबम का इस्तेमाल किसी भी तरीके से उचित नहीं था। जब जापान आत्मसमर्पण करने ही वाला था तो अमेरिका ने अणुबम का इस्तेमाल करके व्यापक जनहानि, बहुत सारे कहें कि लोगों को और एक तरह से परेशानी में डालकर एक कब्रगाह है उन शहरों को बना करके अगर अपनी ताकत का प्रदर्शन किया है तो ये कहें कि बेहद ही संकीर्ण था, निकृष्ट था। तो क्योंकि जापान आत्मसमर्पण करने वाला था, ऐसा आलोचकों का मानना है, ऐसे में अणुबम का प्रयोग करना कहीं भी सार्थक नहीं था। सोवियत संघ को एशिया तथा अन्य जगहों पर राजनीतिक लाभ उठाने से रोकना था। आलोचक ये कह रहे हैं कि अमेरिका ने जो अणुबम का उपयोग किया, इसका दूसरा रीजन ये था कि वो सोवियत संघ को एशिया और अन्य जगहों पर अपनी जो धाक जमानी थी, अपना राजनीतिक लाभ था, वो उठाने से रोकना था। और साथ ही अमेरिका ये साबित करना चाहता था कि वो दुनिया की सबसे बड़ी ताकत है और केवल इसलिए उसने अपनी ताकत का प्रदर्शन करने के लिए, अपनी ताकत दिखाने के लिए इस अणुबम का प्रयोग किया था, अणुबम का प्रदर्शन किया था। कारण चाहे जो कुछ भी हो, पर यह सत्य है कि अमेरिका ने ऐसा किया था और इसका बहुत बड़ा विनाशक प्रभाव देखने को मिला था। वैश्विक राजनीति के मंच पर अब दो महाशक्तियों का उदय होता है। कब? द्वितीय विश्व युद्ध के बाद में। ये दो महाशक्तियां हैं, एक अमेरिका और दूसरी है सोवियत संघ। इन दोनों महाशक्तियों के पास अब परमाणु हथियार थे और शीत युद्ध का इनके आपसी होड़ थी, वो थी शीत युद्ध का कारण। यानी कि 1945 के बाद, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद में विश्व मंच पर दो महाशक्तियां हमारे सामने आती हैं, एक अमेरिका के रूप में, दूसरी सोवियत संघ के रूप में।
इन दोनों महाशक्तियों की जो आपसी होड़ है, एक दूसरे को ताकतवर सिद्ध करने की, एक दूसरे से ज़्यादा खुद को ताकतवर सिद्ध करने की, तो ये जो होड़ है ये आपसी होड़ कारण बनी थी शीत युद्ध का। और परमाणु बम से होने वाले विध्वंस की मार झेल पाना किसी की राष्ट्र के वश में नहीं था, इसलिए ये स्थिति कहलाई अवरोध की स्थिति। दोनों ही महाशक्तियों के पास परमाणु बम थे और हैं और भारी संख्या में परमाणु बम की उपलब्धता। तो ये दोनों ही महाशक्तियां जानती थी कि अगर वो आमने सामने युद्ध की स्थिति में आती हैं और अगर कोई देश परमाणु बम का इस्तेमाल कर लेता है दूसरे देश के खिलाफ, तो वो स्वयं भी उसके परिणामों को जानने के लिए नहीं बचेगा। अर्थात जब कोई बचेगा ही नहीं तो किसकी जीत और किसकी हार, ये बात वो आपस में जानते थे और इसलिए वो एक दूसरे के साथ युद्ध करने से पीछे हट रहे थे या कहीं कि एक दूसरे के साथ परमाणु बम के इस्तेमाल से बच रहे थे। और यही स्थिति कहलाई अवरोध की स्थिति, अर्थात रोक और संतुलन की स्थिति। अर्थात इस डर ने, इस परमाणु बम का जो विनाशक प्रभाव है, परिणाम है, उस परिणाम की और सजगता ने, उस परिणाम की सचेतता ने, उस परिणाम की लगातार जो दिमाग में उपस्थिति है कि उसके क्या-क्या परिणाम हो सकते हैं और अगर हमने परमाणु बम का इस्तेमाल किया तो उसका परिणाम जानने के लिए, अर्थात अपनी जीत का जश्न बनाने के लिए बचेंगे भी नहीं, तो ऐसे में उसका इस्तेमाल करना कितना सार्थक है। और इसी बात ने, इसी समझ ने इन दोनों के बीच युद्ध को रोके रखा और वही स्थिति अवरोध की स्थिति कही जाती है। इस अवरोध की स्थिति में और ये दोनों युद्ध हैं वो आपसी, सॉरी दोनों महाशक्तियां हैं वो आपसी युद्ध से रक्त रंजित जो इनके बीच आमना सामना होना था, एक लड़ाई, एक युद्ध होने की संभावना बन रही थी, उस अवरोध की स्थिति ने उसको रोके रखा। हालांकि प्रतिद्वंदिता इनके बीच में अभी भी मौजूद थी, अभी भी ये एक दूसरे से ज़्यादा अपने आप को ताकतवर सिद्ध करने में लगे हुए थे, अभी भी ये एक दूसरे की विचारधारा को कमतर बताकर अपनी विचारधारा को सर्वोपरि बताने पर तुले हुए थे। अभी भी ये दोनों अपने अपने खेमे में अधिक से अधिक देशों को जुटाने में लगे हुए थे। हालांकि युद्ध के लिए एक अवरोध की स्थिति उत्पन्न हो गई थी, लेकिन प्रतिद्वंदिता में अभी भी इन दोनों महाशक्तियों के बीच में किसी प्रकार की कोई कमी नहीं आई थी। दोनों महाशक्तियां हैं वो अपने अपने गुटों में शामिल देशों से अपेक्षा करती थी कि वे जिम्मेदारी भरा और तर्कसंगत व्यवहार करेंगे। परस्पर विरोधी गुटों में शामिल देशों को समझना था कि आपसी युद्ध में जोखिम है, क्योंकि संभव है कि इसकी वजह से दोनों महाशक्तियों के बीच युद्ध ठन जाए। जो एक और स्थिति ऐसी हुई जिसने युद्ध को रोके रखा, वो ये था कि दोनों ही खेमों में बहुत सारे देश शामिल हो चुके थे।
और वो देश भी जानते थे, समझते थे कि अगर आपस में, यानी कि दो खेमों के, मान लीजिए कि दो देश हैं, सदस्य देश हैं, और वो आपस में लड़ाई करते हैं, आपस में युद्ध करते हैं, तो इस युद्ध की परिणति दोनों महाशक्तियों के आपसी युद्ध में भी हो सकती है। और सभी उस दोनों परमाणु शक्ति संपन्न महाशक्तियों के बीच युद्ध की विभीषिका को समझते थे, जानते थे। इसलिए सदस्य देश भी इस जिम्मेदारी के साथ बर्ताव कर रहे थे कि अगर वो आपस में किसी भी प्रकार का युद्ध कर लेते हैं तो हो सकता है कि दोनों महाशक्तियों में युद्ध ठन जाए और दोनों महाशक्तियों में ठना, जो युद्ध ठना हुआ युद्ध है, होने वाला युद्ध है, वो पूरी मानवता के लिए एक बहुत बड़ा खतरा है। इस संदर्भ में जिम्मेदारी का मतलब था संयम से काम लेना और तीसरे विश्व युद्ध के जोखिम से बचना, और जो सदस्य देश थे उन्होंने इस जिम्मेदारी को संभालने का प्रयास किया। यहाँ जिम्मेदारी का मतलब यही था कि इन्हें संयम से काम लेना था और इस तथ्य को हमेशा याद रखना था कि उनके आपसी युद्ध का रूप कहीं महायुद्ध के रूप में ना बदल जाए, फिर से एक विश्व युद्ध के रूप में ना बदल जाए, क्योंकि तीसरे विश्व युद्ध को झेलने की इस मानवता में अब कहें कि वो ताकत नहीं थी, क्योंकि हमने इतने ज़्यादा विध्वंसक हथियार इकट्ठे कर लिए थे कि अगर तीसरा विश्व युद्ध होता है तो मानवता संभवतः समाप्ति हो जाए। तो इस जिम्मेदारी भरा बर्ताव इस इन गुटों के सदस्यों को करना था। तो ये शीत Yuddh ka Daur था। निसंदेह इसने तीसरे, तीसरे विश्व युद्ध को होने से बचाए रखा। आपस में प्रतिद्वंदिता थी, आपस में होड़ थी, आपस में एक दूसरे के खेमों में अधिक से अधिक, कहीं कि अपने अपने खेमे में एक दूसरे के खेमे से ज़्यादा सदस्यों का और भरना शुरू था। लेकिन फिर भी एक समझ कि दोनों ही परमाणु शक्ति संपन्न देश हैं और दोनों ही गुटों के सदस्यों में यह समझ कि आपसी कोई छोटा मोटा युद्ध भी विश्व युद्ध की परिणति ले सकता है, तीसरे विश्व युद्ध की विभीषिका से हमें बचाए रखा था। लेते हैं क्वेश्चंस। पहला क्वेश्चन है, क्यूबा मिसाइल संकट क्या था? आपको बताना है क्यूबा मिसाइल संकट के बारे में कि क्यूबा मिसाइल संकट किस कारण से हुआ था, क्या वजह थी उसकी और क्या उसके परिणाम रहे और उस वक्त क्यों पूरा विश्व बेचैन हो उठा था। अमेरिका द्वारा जापान के किन दो शहरों पर अणुबम गिराए गए थे? तस्वीरें आपने देखी हैं और भी तस्वीरें खोजिए ताकि हमेशा हमें याद रहे कि एक युद्ध की विभीषिका क्या होती है, क्या गुजरती है उस समुदाय पर, उस मानवीयता पर जो कि युद्ध की विभीषिका से को झेल कर बाहर निकलते हैं। दोनों शहरों के आपको नाम बताने हैं, कौन से उन दो शहरों ने उस अणु बम की विभीषिका को झेला था। द्वितीय विश्व युद्ध का अंत किस प्रकार हुआ और इसका वैश्विक राजनीति पर क्या प्रभाव पड़ा, इस बारे में हमने अच्छे से अध्ययन किया है।
कहीं ना कहीं इसका जो आंसर है वो ऊपर वाले क्वेश्चन में ही छुपा हुआ है कि किस तरह से द्वितीय विश्व युद्ध का अंत हुआ था और वैश्विक राजनीति पर क्या इसका प्रभाव पड़ा था, वैश्विक राजनीति पर किस तरह का दौर अब शुरू हो गया था, किस तरह की प्रतिद्वंदिता अब शुरू हो गई थी, इस बारे में विस्तार से आपको लिखना है। धन्यवाद।